हिंदू विरोधी है और राम विरोधी है। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। ये राम भक्तों पर गोली चलाने वाले लोग हैं, राम के अस्तित्व को नकारने वाले लोग हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम की ईश्वरीय सत्ता को चुनौती देने वाले लोग हैं, ये लोग हैं। तो इनसे ये उम्मीद करना कि ये भारत की आस्था का सम्मान कर सके, भारत के राष्ट्र नायकों का सम्मान कर सकें, आजादी के आंदोलन में जिन क्रांतिकारियों ने, महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपना योगदान दिया था, उनके प्रति श्रद्धा का भाव रख सके, ये अपने आप में एक, इन लोगों से उम्मीद करना ही अपने आप में बेमानी है। रामगोपाल यादव का जो बयान है, ये समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के साथ साथ इंडी गठबंधन की वास्तविकता को प्रदर्शित करता है और ये दिखाता है कि न केवल वोट बैंक के लिए ये लोग भारत की आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, बल्कि प्रभु श्री राम की ईश्वरीय सत्ता को चुनौती देने का काम कर रहे हैं। और इतिहास गवाह है, जिसने भी ईश्वरीय सत्ता को चुनौती दी है उसकी दुर्गति हुई है।
सर, प्रधानमंत्री जी ने भी एक इंटरव्यू में कहा है कि विपक्ष द्वारा राम मंदिर के फैसले को बदलने की मंशा एक खतरनाक इशू है।
देखो, ये लोग तो हमेशा से ही अयोध्या में से राम मंदिर का विरोध करते रहे हैं। कांग्रेस हो, सपा हो, आरजेडी हो, डीएमके हो, ये सभी नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, ये सभी एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, जिनकी भावनाएँ हिंदुओं के विरोध में जाती हैं, भारत की आस्था के विरोध में जाती हैं, जिनका चरित्र तुष्टीकरण की नीति को पोषक करने वाला, आतंकवाद समर्थक और मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम के आदर्शों के विपरीत जो लोग सदैव आचरण करते रहे हैं, ऐसे लोगों से इससे ज्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती है। लेकिन ईश्वरीय सत्ता को चुनौती देने का मतलब विनाशकाली विपरीत बुद्धि, और यही वक्तव्य इन लोगों के आ रहे हैं। इनकी वास्तविक चरित्र को जनता के जनार्दन के सामने ये रख दे रहा है। हमेशा इनका प्रयास था, इंडी गठबंधन से जुड़े हुए जितने लोग हैं, कांग्रेस ने शुरू से प्रयास किया कि अयोध्या में राम मंदिर के मामले में माननीय न्यायालय से फैसला ना आने पाए, वो रोड़े अटकाते थे, ये स्वयं बैरियर बने हुए थे।
इसके बाद जब ये मामला माननीय उच्चतम न्यायालय में भी गया, तब भी इन्होंने नौ वर्ष, आठ, सात, आठ वर्षों तक कुछ भी नहीं होने दिया इसमें। तो बाद में मोदी जी के नेतृत्व में जब सरकार बनी और फिर प्रक्रिया आगे बढ़ी, फिर राज्य में भी सरकार बनी और फिर इस प्रक्रिया को तेजी के साथ आगे बढ़ाया गया। आज माननीय उच्चतम न्यायालय ने फैसला दिया। आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन और उनके नेतृत्व में आज अयोध्या में भव्य मंदिर का निर्माण और देश और दुनिया का कोटि कोटि श्रद्धालु आकर के अपनी श्रद्धा को व्यक्त कर रहा है, एक नई अयोध्या का दर्शन कर पा रहा है। तो स्वाभाविक रूप से कांग्रेस, सपा या इंडी गठबंधन से जुड़े हुए लोगों का, जिनका चरित्र ही राम विरोधी है, भारत विरोधी है, आतंकवाद समर्थक है, रामद्रोहियों के साथ लोग खड़े हुए हैं, इनसे इससे ज्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए।
कितनी मंशा इनकी खतरनाक रही होती अगर कहीं सत्ता में आ जाते, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री जी ने भी किया।
देखो, ये लोग, ये लोग, ये लोग आज भी जो रामगोपाल यादव कह रहे हैं अयोध्या में श्री राम मंदिर के लिए, इस सनातन आस्था के साथ खिलवाड़ है, कोटि कोटि राम भक्तों का अपमान है और जिन लोगों ने अपना पूरा जीवन राम मंदिर के लिए समर्पित किया है उन सब की आस्था पर कुठाराघात है। भारत का समाज इसको कतई स्वीकार नहीं कर सकता।
सब कह सकते हैं इतना दूर दूर से वहाँ पर लाखों लोग आ रहे हैं, रोज वहाँ दर्शन कर रहे हैं, भगवान राम के दर्शन के लिए देश से विदेश से लोग आ रहे हैं, उसमें इस तरीके का बयान देना हिंदुओं को कितनी बात।
देखो, ये चिढ़ाने वाला है, ये केवल तुष्टीकरण की नीति पर चल करके अपने वोट बैंक को बचाए रखने की कवायद उनके द्वारा की जा रही है और इनकी वास्तविकता इस प्रकार के बयानों से साफ आ रही है।
सर, इसी तरीके से मिलता जुलता बयान लालू यादव जी ने भी दिया। उन्होंने कहा है कि मुसलमानों को भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए, आरक्षण।
देखो, यही तो, यही तो बात प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि इंडी गठबंधन से जुड़े हुए जो दल हैं, कांग्रेस हो, आरजेडी हो, समाजवादी पार्टी हो, ये ओबीसी के आरक्षण पर, अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण पर सेंध लगाने का प्रयास करेंगे। इनका मैनिफेस्टो इस बात का उल्लेख करता है। यूपीए सरकार जब सत्ता में थी, कांग्रेस नेतृत्व की यूपीए सरकार, आरजेडी और समाजवादी पार्टी दोनों उसके घटक थे। उस समय इन लोगों ने रंगनाथ मिश्रा कमेटी और सच्चर कमेटी गठित की थी। रंगनाथ मिश्रा कमेटी ने इस बात का उल्लेख किया था कि पंद्रह फीसदी, सत्ताईस में से छह फीसदी आरक्षण मुसलमानों को देना चाहिए, जिसका भारतीय जनता पार्टी ने उस समय पुरजोर विरोध किया था। उन्होंने कहा था धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं हो सकता।
फिर सच्चर कमेटी गठित करके इन लोगों ने अनुसूचित जाति और जनजाति के साथ आरक्षण में सेंध लगाने का कुत्सित प्रयास किया था। इसके लिए इन लोगों ने मुस्लिमों की कुछ जातियों को अनुसूचित जाति और जनजाति में शामिल करने का प्रयास किया। भारतीय जनता पार्टी ने भी इसका विरोध किया था, क्योंकि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर धर्म के आधार पर आरक्षण के विरोधी थे। उन्होंने कहा धर्म के आधार पर कोई आरक्षण नहीं हो सकता, ये भारत के विभाजन का कारण बना था और हमें कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जो देश के विभाजन का कारण बनेगा और जिसके कारण अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जाति के अधिकारों, अधिकार बच पाए। लेकिन कांग्रेस को, समाजवादी पार्टी, आरजेडी को जब भी अवसर मिलेगा, ये अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जाति के आरक्षण के अधिकार पर सेंध लगा करके इन्हें जबरन अल्पसंख्यकों को देने का कुत्सित प्रयास करेंगे।
हम ये कह सकते हैं कि लालू यादव जैसे लोगों का बयान बिल्कुल तुष्टीकरण के एकदम साफ कर देता है उनका बयान।
देखिए, भारत के विभाजन की आधारशिला इनके द्वारा रखी जा रही है, जिसको मतदाताओं को जिस पर अपना जवाब देना चाहिए और इनको पुरजोर इनको जवाब देते हुए इनको नकारना चाहिए।
Thank you sir.
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को सुन रहे हैं। बहुत ही सख्त लहजे में, सख्त शब्दों में उन्होंने कहा है जो राम विरोधी वो राष्ट्र विरोधी। एक बार आपको फिर से सुनाते हैं प्रोफेसर रामगोपाल यादव ने क्या कहा है।
राम मंदिर के दर्शन एक बहुत बड़ा मुद्दा प्रधानमंत्री ने बोला, राम का अपमान है जो लोग, पर मंदिर नहीं गए आप लोग,
हम रोज राम के दर्शन करते हैं। वो मंदिर तो बेकार का है।
बेकार का है।
और क्या, मंदिर ऐसे बनाए जाते हैं?
हम्म।
मंदिर ऐसे नहीं बनते। पुराने मंदिर देख लीजिए कैसे बनते, दक्षिण से लेकर उत्तर तक।
वो तो, वो तो करोड़ों राम भक्त की इच्छाओं के बाद बना है वो राम मंदिर।
ये मंदिर तो आपने राम बात इन्होंने नहीं दिया था, नक्शा ठीक नहीं बना उसका, वास्तु के लिहाज से ठीक नहीं बनाया गया मंदिर वो।
हम्म। राम मंदिर के दर्शन एक बहुत बड़ा मुद्दा प्रधानमंत्री ने बोला, राम का अपमान है जो लोग, पर मंदिर।
हम रोज राम के दर्शन करते हैं।
तो इस वक्त की बड़ी खबर, प्रोफेसर रामगोपाल यादव के बयान पर मुख्यमंत्री ने बड़ा हमला बोला है और कहा कि ये राम भक्तों पर गोली चलवाने वाले लोग हैं। ये इनकी मानसिकता को दिखाता है, ये लोक भावना को आहत करने वाला है। समाजवादी पार्टी की जो सोच है वो आतंकवाद के साथ है। ये बड़ा हमला किया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रोफेसर रामगोपाल यादव के इस बयान पर। और हमारे साथ नेहा यादव जी, समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता, जो चर्चा में बनी हुई थी, उनसे हम आगे भी संपर्क करेंगे। लेकिन जिस तरह का बयान रामगोपाल यादव ने दिया, जाहिर था इस पर एक बड़ा रिएक्शन बीजेपी की तरफ से आना था और बहुत हद तक मुमकिन है कि आगे चुनाव में भी एक बड़ा मुद्दा बनके उठेगा, इसको बार-बार कोट जरूर किया जाएगा।
और आइए आगे बढ़ेंगे, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताएंगे। Madhya Pradesh से बड़ी खबर, जहां पर खरगोन में पीएम मोदी ने कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने आचार्य प्रमोद कृष्णम के उस बयान का जिक्र किया जिसमें आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कहा था कि अगर कांग्रेस की अगर कांग्रेस की सरकार बनी तो राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला बदला जाएगा। ये बड़ा बयान था आचार्य प्रमोद कृष्णम का। अब देखिए, यही एक चुनावी मुद्दा भी बन चुका है। अब जैसे जैसे प्रचार प्रचंड होता जाएगा वैसे वैसे चुनावी मुद्दा गर्माता जाएगा। सुनिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को।
एक और गहरी साजिश से पर्दा उठा दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के शहजादे का इरादा राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटने का है। जैसे शहजादे जी ने, पिताजी ने शाहबानो केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलटा था, वैसे ही कांग्रेस राम मंदिर का फैसला पलटने के लिए सोच रही है।
और अब आपको वो सुनवाते हैं राम मंदिर के फैसले को लेकर प्रमोद कृष्णम का बयान, जहां राहुल गांधी पर उन्होंने जो खुलासा किया था वो आप देखिए।
ये धर्म युद्ध है और जो राम का नहीं है वो राष्ट्र का नहीं हो सकता है, और जो राष्ट्र का नहीं है वो राम का नहीं हो सकता है, और जो राम का नहीं है वो किसी काम का नहीं है। अगर इस चुनाव में जो भी लोग इस देश को प्यार करते हैं वो सब के सब नरेंद्र मोदी के साथ खड़े नजर आएंगे, और जो नरेंद्र मोदी के साथ खड़े नहीं होंगे वो देशद्रोही कहलाएंगे। और एक बात मैं और बता दूं, मैं कांग्रेस में 32 साल से भी ज्यादा समय मेरा बीता है। जब राम मंदिर का फैसला आया, राम मंदिर बनना शुरू हुआ, उसके बाद राहुल गांधी जी ने अपने नजदीकी लोगों की एक बैठक में।